कैनरा बैंक के उप महाप्रबंधक राहुल भावे और सीबीआई के एएसपी संतोष कुमार ने लोगों से अपील की है कि वे किसी भी किस्म के भ्रष्टाचार के सामने ना झुकें। ये अधिकारी कैनरा बैंक के सतर्कता जागरूकता सप्ताह को संबोधित कर रहे थे। कैनरा बैंक का सतर्कता जागरूकता सप्ताह बिठन मार्केट स्थित कैनरा बैंक के ट्रेनिंग सेंटर में मनाया गया। इस मौके पर कैनरा बैंक के उप महाप्रबंधक राहुल भावे और सीबीआई के एएसपी संतोष कुमार मुख्य रूप से मौजूद रहे। इस अभियान के तहत लोगों को भ्रष्टाचार के सामने न झुकने की सलाह दी गई। साथ ही बताया गया कि अगर कहीं भी किसी प्रकार का भ्रष्टाचार चल रहा है तो उसकी जानकारी संबंधित अधिकारी को दें। जहां कार्यक्रम की शुरुआत दीप प्रज्वलन से किया, वहीं कार्यक्रम का संचालन अशोक व्यास ने बाखूबी किया।
ये हमारे जो हमारी जो मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में जो केनरा बैंक की शाखाएँ हैं, केनरा बैंक की, तो इस पूरे पखवाड़े में हम सतर्कता जागरूकता सप्ताह मना रहे हैं, जिसमें हम एक तो शपथ लेते हैं जैसे कि भ्रष्टाचार को के विरोध में, और दूसरा हम तरह तरह की प्रतियोगिताएँ और सेंसिटाइज करने का भी प्रयास करते हैं अपने स्टाफ ही नहीं बल्कि हमारे जो जितने कस्टमर भी आते हैं ब्रांच में उनको भी सेंसिटाइज करने की कोशिश करते हैं कि हम अपने बैंक के कार्य में कैसे पारदर्शिता ला रहे हैं और किस तरह से एक स्वच्छ रूप से का, कार्य हो रहा है जिससे कि ये भ्रष्टाचार को किसी तरह का मौका ना मिले।
सतर्कता जागरूकता कार्यक्रम को लेकर कैनरा बैंक के अधिकारियों में उत्साह देखने को मिला। अभियान में विशेष रूप से उपस्थित रहे सीबीआई के एएसपी संतोष कुमार ने लोगों को भ्रष्टाचार से दूर रहने की सलाह दी और कहा कि भ्रष्टाचार ना करें और न करने दें। कैनरा बैंक हर साल की तरह इस बार भी सतर्कता जागरूकता सप्ताह कैनरा बैंक के कर्मचारियों के साथ मना रहा है। कैनरा बैंक के उप महाप्रबंधक राहुल भावे ने कहा कि समाज को भ्रष्टाचार से सजग रहने की जरूरत है। साथ ही कहा कि अगर कोई भ्रष्टाचार या रिश्वत की मांग करता है तो उसकी शिकायत संबंधित अधिकारी से ही की जा सकती है। लिप्त होने पर कार्रवाई करने की भी बात कही।